वो वो टाजो! श्रिलंका के लिए अगर आज कोई ये सवाल करे कि वहा की जनता कैसी है तो बेधरक कहा जा सकता है कि श्रिलंका वासी स्तडकों पर है भूखे हैं, नाराज हैं, परिशान हैं, बिलख रहे हैं चोटी-चोटी चीजों के लिए तरस रहे हैं और आंदोलित हैं उनमें सप्ता के खिलाफ आग है उनसे कुछ न ठीक हो पाने का विश्वास है वे अप परिवर्तन चाहते हैं राजपक्षे शासन का अंत चाहते हैं वापिस रोजगार चाहते हैं घर में जलता चूरा चाहते हैं बिन विजली बंद पड़े बल्बो से उजाला चाहते हैं लार ठपकाते नन्हे मुन्हों के लिए चिज्जी चाहते हैं स्कूल कॉलेज फिर से आबाद चाहते हैं बंद फैक्टरियों की चिम्ली से उठता धुवा चाहते हैं युवाओं की आखों में नया ख्वाब चाहते हैं अर्थ विवस्था को फिर पट्री पर लाना चाहते हैं और सबसे बढ़कर देश में इनकलाब चाहते हैं श्रिलंका में आज इसी तरह की चाहतों के साथ पूरे का पूरा देश इनकलाबी हो गया है क्या बच्चे क्या जवान क्या महिलाएं क्या बुजर्ग और क्या अमीर कैसा गरीब सबकी बस एक ही जुआ है सब हाथों में बैनर पोस्टर थामे हुए हैं सब सड़कों पर उतर आए हैं पिछले कई दिनों से नारे लगा लगा कर अब इनका गला भी रूंद चुका है एहसास उन्हें भी है कि उनकी उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है श्रिलंका में विपक्षीदल S.J.B. यानी समागी जन बाल वेगया ने सत्ता के खिलाफ रण भेरी फूक दी है पिछले दिनों राज्टपती गोतबाया के एकल सरकार वाले प्रस्ताव को ठुकाने वाली मुख्य विपक्षीदल S.J.B. ने अब सस्पैन से पर्दा उठा दिया है और बोल दिया है कि वो सदन में राजपक्षे सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाएगी देश के हित में है और ना ही देश उनको बरदाश्ट करने वाला है मुख्य विपक्षीदल S.J.B. ने अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए समूचे विपक्ष की संयुक्त बैठक बुलाई है जिसमें आम सहमती बनने के बाद सरकार के खिलाफ मोर्चा बंदी तेज की जाएगी गौरतलब है कि लोग श्रिलंका की राजनीती में राजपक्षे ब्रैंट से आजी जाते दिखाई दे रहे हैं दरसल श्रिलंका की राजनीती में जबरदस्त परिवारवाद हावी रहा है राजपक्षे परिवार का दबदबा यहां की राजनीती में देश को मिली आजादी के बाद से ही कायम रहा है यहाला कि कोई राजगाराना तो नहीं है लेकिन राजपक्षे कुन्बे का राजनीती करसूख ऐसा रहा है कि वो खुद यहां की राजनीती के केंदर बिंदू में रहते आए हैं यहां राजपक्षे के पद पर गोधबाया राजपक्षे हैं इनहीं के बड़े भाई देश के प्रधान मंत्री हैं जिनका नाम है महिंदा राजपक्षे इनके छोटे भाई हैं बासिल राजपक्षे जो अब तक यहां के वित्त मंत्री थे और जिन्होंने देश की आर्थिक क्लुटिया डूब जाने के बाद मंत्री पद से स्तीफा दे दिया था जबकि 11 मंत्रालेओं के साथ साथ राज्ट्रपती और प्रधान मंत्री सचीवाले तक में राजपक्षे सरनेम वाले अधिकारी भरे पड़े हैं जो आपस में किसी ना किसी धंक से पारिवारिक संबंध से जुड़े हुए हैं राजपक्षे सरनेम की ये तीसरी पीढ़ी है जो यहां की राजनीती में सक्री है देश में एक ही परिवार के ऐसे दबदबे को देखते हुए ऐसे हालात के बीच श्रिलंका की जनता में भी भारी रोश देखने को मिल रहा है ऐसे में अब श्रिलंक की पूरी आवाम और वहां के विपक्षी दलों के तेवर्देख इस बात का अंदाजा लगाया जाने लगा है कि यहां की सप्ता से राजपक्षे ब्रैंड बहुत जल्द काफुर होने जा रहा है इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रही है वन इंडिय हिंदी के साथ